हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए HAL की तरफ से recruitment लेके आ रहे हैं। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इसकी डिवीज़न है ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट डिवीज़न। यहाँ पे से recruitment निकल के आ रही है। लोकेशन इसकी Kanpur रहने वाली है। बेसिकली एक साल की ग्रेजुएट और डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप निकल के आ रही है। अगर आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। हमने अपनी वेबसाइट पे इस नोटिफिकेशन का लिंक और यहाँ पे अप्लाई करने का जो फॉर्म का लिंक है वो भी यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। इसी के अलावा फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है कि आ, हमारे चैनल पे फ्रॉम ट्वेंटी एथ स्टैट फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट होने जा रहा है, जहां पे हम आपको प्रॉपर फाउंडेशन डिज़ाइन करना सिखाएंगे ऑन स्टैट प्रो। और अगर आप इस कोर्स में पार्टिसिपेट करते हैं तो एब्सोल्युटली फ्री का कोर्स है, यूट्यूब पे चलेगा, हमारे ही चैनल पे चलेगा। और इसमें अगर इसका आप लोग एक सर्टिफिकेट भी चाहते हैं तो वो भी आपको मिल सकता है। उसकी कॉस्ट हमने हमने डबल नाइन यानी कि निन्यानवे रुपये रखी गई है। तो as soon as possible enrol कर लीजिए। ऐसे सर्टिफिकेट्स आपको अपने सी आप अपने सीवी में इंक्लूड कर सकते हैं जब आप जॉब के लिए जाते हैं या फिर जब आपका प्रमोशन होने वाला होता है, तो इन सब चीज़ों के वेटेज पे आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। बाकी यहाँ पे इनरोल करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट पे विजिट करना है, लिंक आपको सीधा इसका डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। बात करते हैं recruitment के बारे में, तो यहाँ पे देखिए पोस्ट निकल के आ रही है, ग्रेजुएट और डिप्लोमा अप्रेंटिस दोनों के लिए ही निकल के आ रही है। नंबर ऑफ वैकेंसी अगेन यहाँ पे हमें क्लियर नहीं है। मैकेनिकल वालों के लिए है, electrical, civil, electronics, chemical, CS और A M I E aeronautic aeronautical engineering के लिए है। नंबर ऑफ वैकेंसी क्लियर नहीं है, बट हाँ डिप्लोमा और डिग्री दोनों ही के लिए यहाँ पे पोस्ट है। ये टेक्निकल के लिए है, फिर लाइब्रेरी साइंस वालों के लिए पोस्ट है, फार्मा वालों के लिए है, M O N N S P वालों के लिए है। ठीक है, तो वो वो सब हमारे मतलब की नहीं है। जो हमारे मतलब की है वो है यहाँ पे बीटेक और डिप्लोमा वाले। बहुत अच्छा मौका है अप्रेंटिस करने का। कौन कौन अप्लाई कर सकता है? अगर आप 2020, 21 या 22 में पास आउट हुए हैं तभी आप लोग यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, उससे पहले वाले यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। अगर आपका रिजल्ट अवेटेड है, अभी तक रिजल्ट नहीं आया है, तो यहाँ पे आप लोग उस केस में अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और फिर या फिर अगर आपको कोई बैक लगी है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। प्रॉपर यहाँ पे आपको पास होना चाहिए और यहाँ आप लोग फ्रेशर्स केस में ही अप्लाई कर सकते हैं, उसके अलावा नहीं कर सकते हैं। बात समझ में आ गई होगी। मिनिमम एज लिमिट 18 है और मैक्सिमम एज लिमिट 26 ईयर्स रखी गई है। अगर आपके पास रिजर्वेशन है तो आपको as per government norms age में रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। अगेन अगर यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, तो यहाँ पे इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पे इनक्लोज्ड है। इसी के अलावा इसका जो एक ऑनलाइन फॉर्म भी है जो आपको भर के भेजना होगा। इसके लिए आपका एम एच आर डी नैट्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। और इसी के अलावा जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, बिना आप किसी भी जानकारी के लिए इनके इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। बाकी सेम ही है, लोकेशन इसमें आपकी कानपुर ही रहने वाली है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे सीधे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा आपके मार्क्स के बेसिस पे, जितने भी आपने अपने मार्क्स स्कोर किए हैं बीटेक में या फिर डिप्लोमा में, उसके बेसिस पे यहाँ पे आपको बुला लिया जाएगा। कोई और चयन प्रक्रिया नहीं रहने वाली है, कोई एग्ज़ाम इसका कोई फ़ीस नहीं रखा गया है। बाकी ये इसकी चेकलिस्ट है जो कि आपको यहाँ पे भर के देनी है। आप जब इसका फॉर्म भर के भेजोगे तो इसमें आप क्या क्या अपने डॉक्यूमेंट्स अटैच करें उसके सामने टिक लगाइएगा, जो नहीं कर रहे हैं उसके सामने क्रॉस कर दीजिएगा। फॉर एग्जांपल अगर अगर आपके पास रिजर्वेशन है तो यहाँ पे टिक लगाइएगा, अगर ई डब्ल्यू एस वाले हैं तो यहाँ पे टिक लगाइएगा, नहीं है तो इसको क्रॉस कर दीजिएगा। और ये इसका फॉर्म है जो कि आपको भर के भेज देना है, ठीक है। इसकी लास्ट डेट 29/7/2022 रखी गई है, 29/7/2022 है। तो जो लोग चाहते हैं सुन एज पॉसिबल भर सकते हैं। आ, बाकी अगेन ये इसकी वेबसाइट है, यहाँ पे जाके आप इसका फॉर्म भर सकते हो और हर चीज़ें देख सकते हो, ठीक है। बाकी इसकी सारी जानकारी आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी, लिंक सीधे डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। तो फिलहाल आज के लिए अभी के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आता है तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। So thank you and God bless all of you.